Good morning students. In our last class we have finished reading section and writing section, grammar section and vocabulary part of worksheet number one. Means हमने कार्य पत्रिका वन के पठन भाग, लेखन भाग, व्याकरण भाग और शब्द संग्रह ये सभी भाग हम कंप्लीट कर चुके हैं right so today we are going to start its last section जो कि साहित्यिक भाग है मीन्स जो कि पाठ नंबर एक पर आधारित है, जिसमें पाँच प्रश्न होंगे, तीन प्रश्न क्वेश्चन आंसर से और फोर्थ और फिफ्थ खाली स्थान, शब्द, शब्दों के अर्थ या सही गलत में से लिए जाएँगे राइट सो प्रश्न नंबर एक है, बादल नदी नालों में बाढ़ कैसे लाते होंगे? तो कैसे लाते हैं नदी नालों में बाढ़ बादल? वर्षा वर्षा करके राइट सो बादल वर्षा करके नदी नालों में बाढ़ लाते होंगे। तो जो क्वेश्चन का आंसर हमने नोटबुक नंबर वन में लिखा है, वही आंसर इसमें लिखेंगे। सेकंड, साल के किन किन महीनों में ज़्यादा बादल छाते हैं? किसमें ज़्यादा बादल होते हैं? जुलाई और अगस्त महीनों में। प्रश्न नंबर तीन है, क्या बादल सचमुच काले होते हैं? सो हम यहाँ लिखेंगे, सारे बादल काले नहीं होते, कुछ बादल सफ़ेद भी होते हैं। सो प्रश्न नंबर चार है, रिक्त स्थान भरो, कैसा कौन? जोकर सा हंसमुख व्यक्ति, गुब्बारे सा फूला पेट, राइट। प्रश्न नंबर पाँच, शब्दों के अर्थ लिखो। कुबड़, कुबड़ क्या होती है? ऊंट की उभरी हुई पीठ। तोंद होता है मोटा पेट। क्लियर? तो ये है सहायक भाग। मैंने कल शब्द संग्रह जो कि कुछ स्टूडेंट्स ने वर्क शेयर किया था, उनमें आंसर दिए गए थे, जिनको मैंने ग्रुप में भी शेयर किया था। अगर किसी स्टूडेंट का शब्द संग्रह भाग कंप्लीट नहीं है तो ग्रुप में से इसके आंसर्स चेक करके अपनी नोटबुक में लिख सकते हो। जो वर्कशीट है आपके पास नोटबुक नंबर टू है तो वर्कशीट नोटबुक नंबर टू में ही हम फिनिश करेंगे, राइट। तो शब्द संग्रह के बाद ही हमने सहायक भाग करना है। क्लियर? और स्टूडेंट्स, जो इस कार्य पत्रिका में लेखन भाग था, परिश्रम का महत्व, वो सभी स्टूडेंट्स ने लर्न करके ही अपनी नोटबुक्स में लिखना है। क्लियर? आप एक एक पैरा या कुछ लाइंस लर्न करके भी लिख सकते हो, लेकिन वो कंप्लीट होना चाहिए। क्लियर? किसी भी स्टूडेंट की वर्कशीट इनकम्प्लीट न हो, किसी का भी वर्क इनकम्प्लीट होगा तो वो चेक नहीं किया जाएगा। Clear? So students, note down these questions in your notebook number two neatly. Fine. Then we will write these questions in a live class. Fine. Thank you.